हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं RS nomenclature, जिसको प्रपोज किया था Cahn ingold prelog ने। RS nomenclature इसे प्रपोज किया था Cahn ingold prelog, तीन साइंटिस्ट है, इन्होंने मिलकर इसको प्रपोज किया। तो RS nomenclature का मतलब क्या है? आर का मतलब है रेक्टस, जिसका मतलब है क्लॉकवाइज रोटेशन, और इसका मतलब है सिनिस्टर, जिसका मतलब है एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन। किसी भी ग्रुप का जब हम रोटेशन करेंगे तब देखेंगे वो क्लॉकवाइज हो रहा है या फिर एंटी क्लॉकवाइज हो रहा है, उसके रोटेशन को हम दिखाते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं आर से, और एंटी क्लॉकवाइज होता है तो उसे हम रिप्रेजेंट करते हैं एस से। तो अब रोटेशन किसे करना है, यहाँ पर मैंने एग्जांपल लिखे हुए हैं, इन सब इन सब का RS nomenclature करना है। तो हमें इस कार्बन का RS nomenclature करना होता है, और वो ये कार्बन जो होता है वो हमारा कायरल कार्बन होना चाहिए। सबसे पहले बात हमें इसमें देखना है कि ये कायरल कार्बन है तो इसमें हम RS nomenclature कर सकते हैं। अगर कायरल कार्बन नहीं होगा तो उसमें हम आर एस नहीं कर पाएंगे। तो इसमें जितना भी मैंने लिखा है सब कायरल है अभी। तो इसके लिए हमें इसको आर एस करने के लिए हमें कुछ Sequence rule फॉलो करना पड़ता है, जिसको हमें इसे नंबरिंग करनी है, उसके लिए हम फॉलो करते हैं Sequence rule. तो यह है Sequence rule. तो इसमें सबसे पहले नंबर हम क्या देंगे, जो हमारा हायर प्रायोरिटी होगा, जिसका एटॉमिक नंबर सबसे ज़्यादा होगा उसको हम देंगे वन। जिसका भी एटॉमिक नंबर सबसे हाई होगा उसको हम नंबरिंग करेंगे वन, हाई हाई वाले को करेंगे वन, फिर उससे लोवेस्ट वाले को करेंगे टू, फिर उसके वाले उसके बाद वाले को थ्री। अभी हम एग्जाम्पल में देखेंगे। सबसे पहले देखें एटॉमिक नंबर हाई, उसको नंबरिंग वन। अगर हमारा एटॉमिक नंबर फेल हो जाता है किसी केस में तो उसमें हम देखते हैं एटॉमिक मास जिसका हाई होता है उसका करते हैं। अब एटॉमिक नंबर फेल किस केस में हो सकता है, मैंने पहले बता दिया है कि कार्बन कायरल होना चाहिए। तो ये वाला एग्जांपल देखेंगे आप, तो इसमें हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम है, यानी कि ये इसका आइसोटोप है। तो दोनों में इसका एटॉमिक नंबर तो सेम है, लेकिन इसका मास नंबर जिसका ज़्यादा होगा फिर हम उसको नंबरिंग करेंगे। तो दूसरा रूल हमारा यह कहता है एटॉमिक नंबर अगर फेल है तो उसमें हम करेंगे एटॉमिक एटॉमिक मास को, जिसका हाई होगा उसको नंबरिंग करेंगे हायर में। फिर हम मूव करना स्टार्ट करेंगे, इससे हम नंबरिंग कर लेंगे वन टू थ्री फोर तक पहुंच जाएंगे। फिर हम उससे मूव करेंगे। अगर हम मूव करते हैं वन टू थ्री, हमें मूव करना है वन टू थ्री फोर को, फोर्थ पोजीशन जो है फोर वाले को हम निगलेक्ट करेंगे, वन टू थ्री मूव करेंगे। अगर हम मूव कर पाते हैं clockwise direction में तो उसे हम रिप्रेजेंट करेंगे आर से। अगर हमारा मूवमेंट होता है एंटी क्लॉकवाइज तो उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे एस से। तो अब हम चौथा हमारा क्या है, चौथे में ये पहला है। अगर हमारा Fischer projection formula है, हाँ अब यहाँ पर फिशर प्रोजेक्शन क्या है, फिशर प्रोजेक्शन क्या है, Fischer projection formula में फोर्थ पोजीशन जो है वो बॉटम पर हो या फिर टॉप पर हो।
तो सबसे पहले हम देख लेते हैं Fischer projection formula क्या, फिशर क्या है, Fischer projection formula आप पूरा लिख लेंगे। तो इसको सिंपली रिप्रेजेंट करने के लिए हम यहाँ पर इस तरह से बना देते हैं, इसे हम कहते हैं Fischer projection formula. अब इसका मतलब क्या है मैं आपको बता देता हूँ, इधर पता नहीं दिखाएगा नहीं, मैं नीचे दिखाता हूँ। इसका मतलब है इसको मैं नीचे बना रहा हूँ, तो यहाँ पर बीच में जो होता है वो कार्बन है, ये कार्बन, और ये ये वाली हमारी वर्टिकल लाइन है और ये वाली हॉरिजॉन्टल, और जो हॉरिजॉन्टल होती है वो टूवर्ड्स दी वीवर होती है और जो वर्टिकल लाइन होती है वो अवे फ्रॉम दी वीवर, यानी कि हम इसको इस तरह से दिखाते हैं। इसे हम कहते हैं फिशर प्रोजेक्शन। तो ये दोनों हम ये दोनों जैसे कि मैं यहाँ पर खड़ा हूँ तो ये दोनों ऊपर की साइड है और ये दोनों पीछे की साइड है, ये दोनों वीवर की साइड होती है और ये दोनों वीवर के बैक साइड है। वीवर मतलब जो देख रहा है इसे, तो ये देखने वाले के सामने होती है और ये दोनों उसके बैक साइड में होती है। ये होता है हमारा Fischer projection formula. अब इसमें कह रहा है <clears throat> अब इसमें कह रहा है कि फोर्थ पोजीशन जो है वो या तो बॉटम पर हो या तो टॉप पर हो, या तो फोर्थ पोजीशन यहाँ पर हो या तो फोर्थ पोजीशन यहाँ पर हो। कहने का मतलब ये डैश वाले पे आएगी, फोर्थ पोजीशन यहाँ पर या तो फोर्थ पोजीशन यहाँ पर। ये जो डॉटेड वाला है इसे हम कहते हैं डैश और ये जो सॉलिड वाला है इसे हम कहते हैं वेज। अब इसके बाद आता है इन Flying wedge formula में, तो फोर्थ पोजीशन इसमें away from the viewer, away from the viewer मतलब ये डॉटेड वाले पर होनी चाहिए। अब फ्लाइंग वेज फार्मूला अलग होता है, इसके मैं यहाँ पर बना देता हूँ flying wedge, flying wedge formula. Flying wedge में हमारे पास एक कार्बन होगा और उससे लगे हुए ये जो बांड हैं वो इस तरह से होंगे, इस तरह से हमारा होगा, तो इसे हम कहते हैं फ्लाइंग wedge formula. तो या फिर हम इसे कहते हैं वेज डैश रिप्रेजेंटेशन, क्योंकि ये होता है वेज, ये होता है डैश पे, ये वाला वेज, ये वाला डैश रिप्रेजेंटेशन। और इसमें क्या है, फोर्थ पोजीशन जो है अवे फ्रॉम दी वीवर, यानी कि अवे फ्रॉम दी वीवर मतलब ये डैश वाली पोजीशन, फोर्थ पोजीशन हमेशा यहाँ पर होनी चाहिए, तब जाकर ये हमारी होगी प्रॉपर पोजीशन। और फिशर में क्या है, टॉप पर या फिर बॉटम पर हो फोर्थ पोजीशन, और फ्लाइंग वेज में फोर्थ पोजीशन डॉटेड वाले पर होनी चाहिए। ये है हमारा चौथा रूल।
चौथे रूल के फिशर में ये कहता है फोर्थ पोजीशन बॉटम और टॉप, इसमें कहता है अवे फ्रॉम the Weaver. तो फोर्थ पोजीशन हमारी वहाँ पर होनी चाहिए। अगर हमारी फोर्थ पोजीशन वहाँ पर होती है तो ठीक है। जिस तरह से हम नॉमेनक्लेचर करते हैं वन टू थ्री तो आर करेंगे, अगर one two three anti clock गए तो उसे हम एस करेंगे। अगर हमारी फोर्थ पोजीशन इसके अलावा यहाँ पर या फिर यहाँ पर या फिर यहाँ पर आती है तो उस उसमें हम आर को कर देते हैं एस। इस केस में हम क्या करते हैं, अगर हमारी फोर्थ पोजीशन अगर हमारी बॉटम या टॉप पर आती है तो हम इसके अकॉर्डिंग नंबर करेंगे। अगर ऐसा नहीं आता है तो हम आर को जो होगा उसको हम कन्वर्ट कर देंगे एस में, और इसमें भी वही करेंगे। अगर हमारा आर होता है तो एस, आर को एस में कब कन्वर्ट करेंगे, जब फोर्थ पोजीशन डैश पर ना हो तब। जैसे कि इस टाइम अगर फोर्थ पोजीशन डैश पर है तो हम आर आएगा तो आर लिखेंगे, अगर एस आएगा तो एस। लेकिन अगर ये फोर्थ पोजीशन यहाँ पर ना होकर अगर फोर्थ पोजीशन यहाँ पर हो जाए इस डैश वाले पर, तो अगर हमारा इस इसके में जब हम रोटेट करेंगे, जो हमारा रोटेट होगा अगर आर होगा तो उसको हम कन्वर्ट कर देंगे एस में। तो हम एग्जाम्पल से समझते हैं तो हमें ज़्यादा क्लियर होगा। चलिए पहले ये वाला एग्जाम्पल देखते हैं। ये हमारा पहला कार्बन, हाँ हम पहले Sequence rule, पहला पहला Sequence rule का पहला नंबर फॉलो करते हैं। इसका एटॉमिक नंबर जिसका हाई है उसको देंगे वन। तो ये कार्बन है, इधर ब्रोमीन, इधर क्लोरीन, इधर ओ एच, इधर एच। तो इसमें एटॉमिक नंबर किसका सबसे ज़्यादा है, ब्रोमीन का, तो ब्रोमीन को देंगे नंबर वन। फिर इसके बाद किसका है, ऑक्सीजन है इधर। हाँ ये हमारा कायरल कार्बन है। अब कायरल कार्बन से जो डायरेक्टली अटैच्ड हैं हम उसे देखेंगे। इधर ब्रोमीन अटैच्ड है, इधर क्लोरीन और क्लोरीन और इधर ऑक्सीजन। अब ऑक्सीजन और क्लोरीन में देखेंगे किसका एटॉमिक नंबर सबसे ज़्यादा है, तो इसके बाद है क्लोरीन का। वन नंबरिंग देख चुके हैं, अब क्लोरीन को नंबर देंगे टू। अब इसके बाद ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में, तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में नंबरिंग ज़्यादा, एटॉमिक नंबर ज़्यादा है ऑक्सीजन का, तो इसको हम नंबरिंग देंगे थ्री और इसको हम देंगे फोर। तो हमें मूव कैसे करना है, वन टू थ्री। हाँ अब देखिए यहाँ पर तीसरा रूल हमारा क्या कहता है, वन टू थ्री हमें मूव करना है। वन टू थ्री यानी कि हमारा वन यहाँ है, टू यहाँ, थ्री यहाँ, तो हम इसको इस तरह से मूव करा सकते हैं। तो इस तरह से ये हमारा, अब इस तरह से जो हमारी ये हो गया clockwise direction. जब हमारा clockwise direction होता है तो इसके लिए हम रिप्रेजेंट करते हैं आर से, तो इसका नॉमेनक्लेचर हो जाएगा इस कार्बन का, हम इसके लिए लिखेंगे आर कॉन्फ़िगरेशन।
कॉन्फ़िगरेशन आप पूरा लिख लेंगे। फिर उसके बाद हम देखते हैं दूसरा एग्जाम्पल। इधर है ऑक्सीजन, इधर है कार्बन, इधर हाइड्रोजन, इधर ड्यूटेरियम। हम्म, तो ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर सबसे ज़्यादा, फिर इसके बाद कार्बन का। अब एटॉमिक नंबर हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम दोनों का सेम। जब एटॉमिक नंबर हमारा फेल, तो दूसरा रूल हमारा क्या कहता है, एटॉमिक नंबर अगर हमारा फेल होता है तो हम जाते हैं एटॉमिक मास पर। तो अब ड्यूटेरियम और हाइड्रोजन में एटॉमिक मास किसका ज़्यादा है, इसका ज़्यादा है, ड्यूटेरियम का। तो इसको हम नंबरिंग देंगे थ्री और इसको देंगे नंबरिंग फोर्थ। अब हमें मूव कैसे करना है, one two three, one two three. Fourth पे से हम जाएंगे तो उससे कोई मतलब नहीं, हमें मूव करना है वन टू थ्री। इधर हम गए वन टू, फिर उसके बाद हमें थ्री तक जाना है, तो हम थ्री यहाँ से यहाँ पर आएंगे थ्री तक। तो ये भी मूवमेंट कैसे हुआ, clockwise direction, तो इसके लिए भी हो जाएगा हमारा आर, आर कॉन्फ़िगरेशन। अब देखते हैं हम तीसरा, हाँ तीसरा अब देखते हैं। ये वाला था हमारा कायरल सेंटर ना। RS nomenclature करने के लिए सबसे पहले हमें कायरल सेंटर ही ढूंढना है। अगर हमारा ये कायरल सेंटर है तो इससे लगा हुआ ऑक्सीजन, इधर कार्बन, इधर कार्बन, इधर एच। अब हमें पहले ये नहीं देखना है कि इधर लंबी चेन है कि इधर लंबी चेन है, ये नहीं, पहले डायरेक्टली अटैच्ड कार्बन है, इधर भी कार्बन है, इधर ऑक्सीजन, तो इसका नंबर ज़्यादा है, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर ज़्यादा है कार्बन से, तो इसको नंबरिंग वन। अब देखते हैं इधर भी कार्बन, इधर भी कार्बन, अब दोनों तरफ तो कार्बन कार्बन दोनों बराबर हो जा रहे हैं। तो अब क्या करते हैं, इधर आए तो कार्बन मिला, इधर गए तो भी कार्बन। अब जब यहाँ से दो में नहीं हो पाया तो हम थोड़ा सा और अगले ग्रुप पर बढ़ेंगे आगे। तो हम इधर आए, इधर कार्बन, फिर जब इधर गए इधर कार्बन, और हाइड्रोजन को हम अभी निगलेक्ट क्यों कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर दो हाइड्रोजन है, यहाँ पर भी दो हाइड्रोजन है, तो उससे हमें हमें कोई मतलब नहीं। इधर गए तो हम कार्बन तक पहुँचे और यहाँ पर तीन हाइड्रोजन मिला, और यहाँ तक हम पहुँचे तो यहाँ पर दो हाइड्रोजन मिला, और यहाँ से आगे गए तीसरा वाला बॉन्ड हमें कार्बन से मिलाया, यानी कि यहाँ पर एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन है और यहाँ पर दो कार्बन है। तो ये वाला कार्बन पहले इस कार्बन से आएगा, तो यहाँ पर तीन कार्बन है ना, यहाँ पर दो कार्बन है और यहाँ पर तीन कार्बन है, तो इसको हम नंबरिंग करेंगे टू। कैसे, अब देखिए ये हमारा एक कार्बन और यहाँ पर दो हाइड्रोजन, ये कार्बन दो हाइड्रोजन कैंसिल, इधर भी कार्बन हाइड्रोजन, इधर भी अगर मान लो कि टू है और एक हाइड्रोजन यहाँ पे दिखा दें, और यहाँ पर भी टू है, तो ये टू कैंसिल और ये टू कैंसिल। फिर जब हम इससे आगे की साइड बढ़ेंगे तो इधर हाइड्रोजन मिल रहा है, और फिर जब इससे आगे की साइड बढ़ेंगे तो इधर कार्बन मिल रहा है। तो फिर अब इस कार्बन और इस हाइड्रोजन में फाइट होगी, तो इस कार्बन <clears throat> इस कार्बन का एटॉमिक नंबर ज़्यादा है या फिर हाइड्रोजन का, तो हमारा ज़्यादा है एटॉमिक नंबर कार्बन का, तो कार्बन का हमारा ज़्यादा है तो इसको हम नंबरिंग करेंगे टू। अब इन दोनों में देखें तो हाइड्रोजन का तो कम है, इसका ज़्यादा है, तो इसको नंबरिंग करेंगे थ्री, इसको करेंगे फोर। बस अब हमें मूव करना है, वन टू थ्री, हम हमारा मूवमेंट होगा एंटी क्लॉकवाइज, तो इसको हम करेंगे एस। हम्म, हो गया। बस इसी तरह से हमें ये, ये भी करना है। ये हमारा कार्बन कायरल है कि नहीं है, कायरल, ठीक है। इधर कार्बन है, इधर ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर ज़्यादा है कार्बन से, इसको नंबरिंग करेंगे वन। अब इधर आएंगे कार्बन है, इधर जाएंगे कार्बन, तो कार्बन कार्बन एक दूसरे को कैंसिल कर दिया। और इधर आएंगे तो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन, और जब हम इस, इस कार्बन से आगे की तरफ बढ़ेंगे तो इधर ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर ज़्यादा, तो यानी कि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में एटॉमिक नंबर ज़्यादा हो गया इसका, तो इसको नंबरिंग करेंगे टू। फिर इसको हम नंबरिंग करेंगे कार्बन और हाइड्रोजन में, इसकी नंबरिंग हो जाएगी थ्री और इसकी हो जाएगी फोर। बस हमें मूव करना है यहाँ पे वन टू थ्री, तो हमारा मूवमेंट ऐसे होगा। फोर्थ पोजीशन अब हम अभी हमारे देखेंगे ना आप, फोर्थ पोजीशन हमारी बॉटम पर आ रही है। इधर देखिए फोर्थ पोजीशन बॉटम पर, इधर भी बॉटम पर, इधर भी बॉटम पर, और फोर्थ पोजीशन हमारी बॉटम पर। और फोर्थ पोजीशन ये <clears throat> ये वाला जो हमारा फिशर प्रोजेक्शन में फोर्थ पोजीशन हमारी बॉटम पर ही होनी चाहिए, तो हमारा एस आता है तो हम इसको नोमेनक्लेचर करते हैं एस। अगर हमारी फोर्थ पोजीशन अगर यहाँ पर होती एस आता तो हम उसको आर कर दे। इसको हम नेक्स्ट एग्जांपल में भी देखेंगे, इसमें तो नहीं है, इसके बाद वाले में देखेंगे। इसको पहले देख लेते हैं। इसमें देखिए ऑक्सीजन वन, इधर कार्बन दो, इधर हाइड्रोजन ड्यूटेरियम में ये हो जाएगा थ्री और ये हो जाएगा फोर। तो वन टू थ्री हमें मूव करना है, वन टू थ्री हम मूव करें, हमारा मूवमेंट क्लॉकवाइज, तो इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे आर से। इसी तरह से हमारा अगला ये देखिए ये आ गया फ्लाइंग वेज की तरह। तो इसको अब हमें देखना है कि फोर्थ पोजीशन जो है हमारी अवे फ्रॉम दी वीवर, यानी कि अवे फ्रॉम दी वीवर मतलब ये डॉटेड वाले पर होना चाहिए, यानी कि ये हमारे ये दो प्लेन पर होता है और ये ऊपर की साइड होता है और ये जो होता है पीछे की साइड होता है। ये ऊपर की साइड मतलब ये मे, मेरी साइड है और वो मेरे से पीछे की साइड है, इसे कहते हैं हम इसे अवे फ्रॉम दी वीवर। तो इसमें नंबरिंग करेंगे इस ऑक्सीजन को वन, इस कार्बन वाले को टू, इसको थ्री और इसको फोर। ये बिल्कुल इसी की तरह है, बस मैंने इसको इसमें थोड़ा सा दिखाया है। देखिए ये सी ओ एच को नंबरिंग टू किए थे तो यहाँ पर भी टू, ऑक्सीजन ओ एच वाले को वन था और सी एच थ्री वाले को थ्री था, तो हो जाएगा ऐसे ही। और फोर्थ पोजीशन हमारी अवे फ्रॉम दी वीवर है, तो इसमें हम कोई चेंजेस नहीं करेंगे। हम वन टू थ्री रोड मूव किए, क्लॉक आया, क्लॉकवाइज मूव किया, तो इसके लिए हम रिप्रेजेंट कर देंगे आर। हाँ, तो अब देखते हैं कुछ और एग्जांपल मैं लिखता हूँ, पहले उसको देखते हैं।
तो अब कुछ और एग्जांपल देख लेते हैं। तो हमने सिक्स एग्जांपल किए थे, तो ये है सातवां एग्जांपल हमारा। तो इस तरह से करने का मतलब है, यही हमारा Fischer projection formula था। यहाँ पर एक हमारा कार्बन है, वैसे ही हमारा ये है, यहाँ पर हमारा कार्बन है, इधर अलग, इधर अलग, ये अलग, ये अलग, ये हमारा कायरल सेंटर हो गया। तो इसे अब हम नंबरिंग करेंगे, इधर कार्बन, इधर कार्बन, इधर नाइट्रोजन, इधर ऑक्सीजन। तो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में ज़्यादा है ऑक्सीजन की, इस, फिर इसके बाद इसकी, फिर इसके बाद इधर कार्बन है, फिर इधर कार्बन, ये कार्बन इस कार्बन को कैंसिल करा, फिर ये कार्बन के बाद ये कार्बन, इधर के इस कार्बन के बाद कोई कार्बन नहीं है, तो इसको नंबरिंग करेंगे हम थ्री, फिर इसको फोर्थ। तो अब हमें मूव करना है वन टू थ्री, ये हमारा वन, ये टू थ्री नीचे आ रहा है, तो अब हमें वन टू थ्री मूव इससे करना होगा, one two three. Fourth position हमारी टॉप पर है, यानी कि प्रॉपर पोजीशन है। अब हम मूव करें हैं एंटी क्लॉकवाइज, तो इसका नाम इसका नॉमेनक्लेचर हो जाएगा हमारा एस, ठीक। फिर इसके बाद देखते हैं हम एट, इधर हमारा सी ओ ओ एच, इधर है सी एच ओ, इधर है सी एच थ्री, इधर है C H two, C H three. तो इसको आप देखिए पहले, इस सी ओ ओ एच को आप इस तरह से लिख सकते हैं एच, और इस साइड वाले को सी ओ, फिर ओ, फिर एच, और ऊपर क्या है C H two, C H three, और नीचे की साइड क्या है सी एच थ्री। तो आप देखिए आप इसे किस तरह से नंबरिंग कर सकते हैं। इधर जाएंगे इधर कार्बन, इधर जाएंगे इधर कार्बन, फिर इधर डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, इधर भी डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, यहाँ तक तो ये कैंसिल हो गया, लेकिन फिर इसके बाद हाइड्रोजन है और इसके बाद फिर ऑक्सीजन है, तो इसका पलड़ा भारी हो गया। इधर देखिए ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर एट, इधर ऑक्सीजन, इधर हाइड्रोजन का वन, तो इसका नंबरिंग करेंगे हम वन, ये हमारा कायरल सेंटर, इसको नंबरिंग करेंगे टू, फिर इसके बाद इसकी आ जाएगी थ्री, फिर इसका आ जाएगा फोर्थ। इसको तो पता है ना, वन टू तो मैंने बता दिया, ये थ्री इधर C H two C H three दो कार्बन है, नीचे एक कार्बन है, ये थ्री ये फोर। तो अब हमें मूव करना है one two three, one two three, तो इस तरह का मूवमेंट होगा, ये हमारा हो जाएगा एस। फिर उसके बाद हम आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। तो इधर C H O, C H two O H, इधर O H, O directly attached है, तो इसको हम नंबरिंग कर देंगे वन। फिर इसके बाद देखेंगे हम सी एच टू ओ एच, इधर सी एच ओ। अगर इसको भी नहीं समझ में आ रहा है, इसको, इसको भी पूरा आप ओपन करके लिख सकते हैं, सी ये डबल बॉन्ड ओ और ये रहा एच, और इधर सी एच एच ओ एच और इधर हो जाएगा ओ एच और ये हो जाएगा एच। हमारा कायरल सेंटर ये वाला है। अब हमें नंबरिंग करनी है तो इस ऑक्सीजन वाले करेंगे नंबरिंग वन, फिर इसके बाद इस कार्बन को हमें देखना है, इस कार्बन से हमने नंबरिंग की इसे वन, अब इसे जाएंगे इधर कार्बन इधर कार्बन और नीचे नीचे तो हाइड्रोजन है, इसको फोर्थ कर दूँ पहले, और इधर जाएंगे कार्बन इधर जाएंगे कार्बन, फिर इसके बाद एक हाइड्रोजन, इसके बाद एक हाइड्रोजन, यहाँ तक तो ये कैंसिल हो गया और यहाँ तक ये कैंसिल हो गया। अब बचा क्या इसके पास, एक हाइड्रोजन और एक बॉन्ड से ऑक्सीजन, और इधर क्या है डबल बॉन्ड से ऑक्सीजन। डबल बॉन्ड से ऑक्सीजन का मतलब क्या है, अभी मैं एक ऑर्डर बताऊंगा, फिलहाल अभी आप ये समझेंगे, इधर डबल बॉन्ड है तो इसकी प्रायोरिटी ज़्यादा होगी, इसको वन है इसका टू, और इसके बाद इसकी थ्री हो जाएगी। फिर हमें मूव करना है one two three, one two three हम मूव किया, आर हो जाएगा इसका नॉमेनक्लेचर, क्लॉकवाइज मूव किया हमने, और फोर्थ पोजीशन नीचे की साइड बॉटम बॉटम पर है, फोर्थ प्रॉपर पोजीशन है, ये हो जाएगी हमारी फोर्थ पोजीशन। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, इसको नंबरिंग करेंगे one, C H O C H two O H में, ये देखिए ये C H O C H two O H में हमने नंबरिंग की थी सी एच ओ वाले को टू, तो इसको भी कर देंगे हम टू और इसको कर देंगे थ्री और हाइड्रोजन हो जाएगा हमारा फोर्थ। अब क्या देखेंगे आप, फोर्थ पोजीशन प्रॉपर पोजीशन नहीं है, तो आप अगर यहाँ से रोटेट करेंगे वन टू थ्री तो हम जा रहे हैं क्लॉकवाइज, तो आना चाहिए हमारा आर। तो मैंने जब फोर्थ यहाँ पर बताया था Fischer projection formula में, जब फोर्थ पोजीशन प्रॉपर पोजीशन नहीं होती है तो उसमें हम अगर हमारा आर आता है तो उसको हम कन्वर्ट कर देते हैं एस में, तो वहाँ यहीं पर हम उसको कर देते हैं यस। हाँ, ये तो हम डायरेक्टली कर सकते हैं वन टू थ्री, लेकिन हम इसको क्या कैसे प्रूफ करें कि ये सही है, तो हमें हम ये फोर्थ पोजीशन जो है इसको हमें बॉटम पर लाना है, तब जाकर उसको फिर से नॉमेनक्लेचर करेंगे, फिर उसके बाद देखेंगे क्या एस आता है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसको इधर लाते हैं और इस वाले को इधर ले जाते हैं, फिर इस वाले को इधर लाते हैं और इस वाले ग्रुप को इधर ले जाते हैं, यानी कि हम इसमें डबल इंटरचेंज करते हैं। कैसे करते हैं ये देखिए, ये रहा कार्बन और इसे चार बॉन्ड पहले बना दें, और इसमें मैंने क्या किया, सी एच टू ओ एच को यहाँ पर और हाइड्रोजन को नीचे की साइड, क्योंकि हाइड्रोजन को नीचे की साइड लाएंगे तो तब इसकी प्रॉपर पोजीशन, आप ऊपर भी ले जा सकते हैं टॉप या बॉटम पर, मैं नीचे ला रहा हूँ, हाइड्रोजन को हम नीचे ला रहे हैं और सी एच टू ओ एच को इधर ला रहे हैं।
ये C H two O H इधर आ गया। अब इसका भी इंटरचेंज करेंगे, ओ एच को इधर और सी एच ओ को इधर, तो ओ एच ऊपर आ गया और सी एच ओ इधर। अब हम इसकी नंबरिंग करके देख लेते हैं क्या एस नॉमेनक्लेचर आता है इसका। तो इसका वन, इसका टू, इसका थ्री और इसका फोर। अब हम मूव करेंगे वन टू थ्री, तो हमें मूव करना होगा ऐसे, तो ये होगा एंटी क्लॉकवाइज। एंटी क्लॉकवाइज के लिए होता है हमारा एस। तो हम अगर डायरेक्ट करना चाहें तो डायरेक्ट करें, इस तरह से करना चाहें तो इस तरह से। मैं अभी कुछ एग्जांपल में इस तरह से करूँगा, फिर आने वाले एग्जांपल में डायरेक्ट करूँगा। चलिए इसको देखते हैं आप। हाँ, इधर कार्बन, इधर नाइट्रोजन। अब इधर इस कार्बन से दो ऑक्सीजन लगा है और इधर एक नाइट्रोजन लगा है, मतलब डायरेक्टली कौन अटैच्ड है पहले ये देखना हमें। ये कायरल कार्बन, अब इससे डायरेक्ट कौन अटैच्ड है, इधर कार्बन अटैच्ड है, इधर नाइट्रोजन अटैच्ड है। तो कार्बन का कम होता है एटॉमिक नंबर और नाइट्रोजन का ज़्यादा होता है, तो इसको हम सबसे पहले नंबरिंग वन दे देंगे। इन दोनों में फाइट हुई, नाइट्रोजन जीत गए, उसका तो पड़ा रह गया वो। फिर उसके बाद इस सी एच थ्री में और इसमें होगी, इसको टू मिलेगा, इसको थ्री। फिर उसके बाद फोर्थ पोजीशन हमारी यहाँ पर। फोर्थ पोजीशन फिर से प्रॉपर पोजीशन नहीं है, टॉप पर नहीं है या तो बॉटम पर नहीं है। फिर से हम इसको बॉटम पर लाएं, इसको मैं इस साइड लाऊं और इसको मैं यहाँ पर ले जाऊं। देखिए अगर आप इसको यहाँ पर ला रहे हैं तो इसको वहाँ पर ले जाएंगे, और इसको यहाँ पर ला रहे हैं तो इसको वहाँ पर ले जाएंगे। अब ये नहीं कि इसको यहाँ पर, इसको यहाँ पर, इसको यहाँ पर, इस तरह का कोई फ़ायदा नहीं होगा। फिर हमारा क्या मिलेगा यहाँ पर, ये सी, इससे चार बॉन्ड पहले बना लिया जाए, फिर एच आ रहा है नीचे, एन एच टू जा रहा है इधर और सी एच थ्री गया ऊपर, फिर उसके बाद सी ओ ओ एच आ गया इधर। अब नंबरिंग कर लीजिए इसकी भी, इसका वन, इसका टू, इसका थ्री, फोर्थ पोजीशन प्रॉपर पर आ गई। वन टू थ्री हमने मूव किया तो इसका हो गया एस। अगर आप डायरेक्ट करते यहाँ से क्या होता, वन टू थ्री, तो वन टू थ्री हमें इस तरह मूव करना पड़ता, तो ये गया था क्लॉकवाइज। अगर हम क्लॉकवाइज थे और फोर्थ पोजीशन प्रॉपर पर नहीं थी तो इसको हम कन्वर्ट करके क्या बनाते, एस। फोर्थ पोजीशन हमारी या तो टॉप पर होनी चाहिए या तो बॉटम पर होनी चाहिए, तब हम आर है तो आर लिखेंगे, एस है तो एस लिखेंगे। और अगर फोर्थ पोजीशन प्रॉपर पोजीशन नहीं है, अगर आर आ, आर आएगा हमारा तो उसको हम सीधे सीधे कन्वर्ट कर देंगे, आर आया तो एस कर देंगे। इसको मैं प्रूफ कर दिया इस तरह से। अगर हम इसको इस यहाँ पर लाएं, इसको यहाँ पर ले आएँ, इसको इंटरचेंज करके आप इस तरह से कर सकते हैं। अब बात करते हैं, ये तो हम हो गई हमारी फिशर वाले की फ्लाइंग वाले की बात करते हैं। ये ग्यारह तो इधर रहेगा ना, अब इसकी नंबरिंग की जाए तो फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन में इसकी नंबर, ब्रोमीन का सबसे ज़्यादा एटॉमिक नंबर, फिर उसके बाद इसका, फिर इसके बाद इसका, फिर इसके बाद इसका। फोर्थ पोजीशन प्रॉपर है, वन टू थ्री एंटी क्लॉकवाइज, इसका नॉमेनक्लेचर हो जाएगा एस। आगे चलते हैं, इधर ब्रोमीन, इधर क्लोरीन, ब्रोमीन को देंगे वन, इसको देंगे टू, इसको देंगे थ्री, इसको देंगे फोर, वन टू थ्री, यानी कि हमें इस तरह से आना पड़ेगा। हमें देखना है पहले वन टू, वन टू कहाँ से मिल रहा है। अगर हम इधर से आएंगे तो इधर पहले वन थ्री मिल जाएगा और इधर जाएंगे वन फोर, फोर को तो हम निगलेक्ट करते हैं, निगलेक्ट हमें देखते नहीं है, तो वन से इधर आएंगे टू, फिर उसके बाद मिलेगा हमें थ्री, तो इसके बाद ये हो जाएगा इसका नाम एस आ, एस आ रहा है ना। तो फोर्थ पोजीशन देखिए क्या ये डैश पर है, फोर्थ पोजीशन हमारी हमेशा डैश पर होनी चाहिए, तो इसके लिए हम नॉमेनक्लेचर करेंगे एस। तो फोर्थ पोजीशन इसमें प्रॉपर नहीं है, एस आ रहा है, तो इसका नॉमेनक्लेचर होगा आर एक्चुअली में, एक्चुअल में। तो अब हम इसको भी इन डबल इंटर इंटर कन्वर्ट करके देखते हैं। तो अब हम इसको इधर ले जाएं और इसको हम इधर लाएं। इसको तो हम हाइड्रोजन हमारा जहाँ भी होगा वो एक ही बार में हमारा डैश पर आना चाहिए, तब जाकर हमारा नॉमेनक्लेचर होगा। तो हमारा हाइड्रोजन डैश पर आने के लिए यहाँ से यहाँ पर आएगा और ब्रोमीन यहाँ पर जाएगा। हाइड्रोजन यहाँ पर आ रहा है, वो ब्रोमीन को रिप्लेस करेगा अपनी जगह। अब, अब ये यहाँ पर आ रहा है तो ब्रोमीन यहाँ पर नहीं आएगा, ब्रोमीन उसी की जगह जाएगा, ठीक है। अब ये सी एच थ्री यहाँ पर जाएगा और सी एल इसी की जगह वापस यहाँ पर आएगा। मैं इसको यहाँ पर बनाता हूँ फिर से। तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा हाइड्रोजन, इधर आएगा ब्रोमीन, इधर आएगा ये वाला सी एल इधर आ रहा है, सी एल इधर, सी एच थ्री इधर। इसकी नंबरिंग करके आप देख लें क्या होता है, one two three four, one two, इधर थ्री आ रहा है बीच में, तो वन टू थ्री हमारा ये मूवमेंट यहाँ से होगा, तो इसका कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा हमारा आर। आर आ रहा था ना हमारा, एस आ रहा था, इसको कन्वर्ट किए थे आर में, तो आर आ गया हमारा। इसके बाद देखते हैं question number fourteen, C H two O H C O O O H. तो हमारा नंबर वन ये, नंबर टू ये, नंबर थ्री ये और नंबर फोर्थ ये। इधर देखेंगे सबसे पहले कार्बन है, उससे लगा हुआ दो हाइड्रोजन है, और यहाँ पर कार्बन है उससे लगा हुआ दो ऑक्सीजन है, तो यहाँ पर इसकी प्रायोरिटी ज़्यादा हो जाती है। यहाँ पर दो हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन, यहाँ पर दो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर एट, तो यहाँ पर इसकी नंबरिंग इसलिए वन है। यहाँ पर वन टू थ्री, तो अब हमें मूव करना है वन टू थ्री, ये आ रहा है हमारा आर। अब देखेंगे फोर्थ पोजीशन प्रॉपर है, फोर्थ पोजीशन हमारी डैश पर होनी चाहिए, ये वेज पर है, प्रॉपर नहीं है, तो इसके लिए हमारा हो जाएगा एस। अब कन्वर्ट करके देख लेते हैं हम, एच को हम इधर ले जाएंगे और सी ओ ओ एच को इधर लाएंगे, सी एच टू को ऊपर, सी एच थ्री के नीचे, सी एच थ्री यहाँ पर आ जाएगा और C H two O H यहाँ पर। अब फिर से नंबरिंग करके आप देख लेंगे, इसको नंबर वन, इसको टू, थ्री, फोर्थ पोजीशन बराबर हो गई। अब हमें मूव करना है one two three, one two three यहाँ से, इसका नोमेनक्लेचर होगा एस, हो गया एस। अब हम देखते हैं ये वाला, ये वाला तो आसान है, one two three fourth, fourth position बराबर है, ठीक है, वन टू थ्री, इसको हम एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करा देंगे, ये हो जाएगा हमारा इसका नोमेनक्लेचर एस। हाँ, तो बात कर रहा था मैं कुछ अभी ऑर्डर की, ठीक है। हम्म, अगर हमारे पास ये होता है तो हम इसको किस तरह से और लिख सकते हैं, इसको किस तरह से हम कन्वर्ट करते हैं। तो यहाँ से हम एक बांड हटाएंगे, जैसे कि ये हमारा दो बांड लगा है, ये एक बांड, एक बांड हमने यहाँ से हटाया, एक बांड यहाँ पर लगा देंगे और एक बांड, एक बांड हम यहाँ से हटाएंगे तो, तो एक इस कार्बन से एक और ऑक्सीजन जुड़ा, इस बांड से ऑक्सीजन जुड़ा है तो इस पर एक बांड, एक बांड से हम ऑक्सीजन और जोड़ देंगे और इस ऑक्सीजन से इसी बांड से कार्बन जुड़ा था तो इसी बांड से हम एक कार्बन अटैच कर देंगे, ये हो जाएगा हमारा। अगर और अगर हमारा सी ट्रिपल बॉन्ड सी हो तब क्या करेंगे हम, इसे यहाँ से हमें एक बॉन्ड हटाएंगे, ये डबल बॉन्ड सी और ये, ये तो अपना पड़ा रहेगा, और यहाँ से एक बॉन्ड हटेगा हमारा, एक बॉन्ड हम यहाँ पर लगा देंगे, एक बॉन्ड यहाँ पर लगा देंगे। क्यों कि एक बॉन्ड हम यहाँ से हटाएंगे तो इस कार्बन से एक बॉन्ड हटाया, वो किससे बॉन्डेड था, ये कार्बन इस कार्बन से बॉन्डेड था, तो ये बॉन्ड हटाकर हम यहाँ पर ये बॉन्ड लगाकर उससे हम एक सी लगाएंगे और इससे भी इस, इस ये वाला कार्बन जो है उसी बॉन्ड से एक कार्बन से एक कार्बन से बॉन्डेड था, तो इसको इस पर भी हम एक सी लगाएंगे। अब हम जब दूसरा वाला बॉन्ड हटाएंगे, ये दूसरा वाला बॉन्ड, तो ये तो हमारा जैसे पहले उसको हम बना लें, इधर सी, यहाँ तक सी, हमने यहाँ से एक बॉन्ड और हटाया तो यहाँ पर भी एक बॉन्ड बनाएंगे और यहाँ पर भी एक बॉन्ड बनाएंगे, यहाँ पर भी एक सी और एक यहाँ पर भी सी। तो इस तरह से हम प्रायोरिटी देते हैं।
तो इस तरह से हमारी क्या हो जाएगी, C triple bond double bond. अगर कहीं पर हमारा ट्रिपल बॉन्ड आएगा और डबल बॉन्ड आएगा तो हम सबसे पहले ट्रिपल बॉन्ड को फिर डबल बॉन्ड को प्रायोरिटी देंगे नंबरिंग करने के लिए। अभी तो मैंने वैसा कोई एग्जांपल लिया नहीं है यहाँ पर फिलहाल, तो नेक्स्ट वीडियो में जब हम देखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम और भी सारे एग्जांपल करेंगे जो इस ऑर्डर से रिलेटेड होंगे, तो हमें उसमें ट्रिपल बॉन्ड मिलेगा, डबल बॉन्ड मिलेगा, तो उसमें हम किसको नंबरिंग पहले करेंगे, तो उसमें हम नंबरिंग करेंगे सबसे पहले ट्रिपल बॉन्ड वाले को, फिर उसके बाद डबल बॉन्ड वाले को। इसको हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो ये ऑर्डर अगर आपको पता होगा तभी आप जाकर उसको नंबरिंग कर पाएंगे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। स्क्रीनशॉट लेना चाहते ले सकते हैं।